आइए दोस्तों बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स के बारे में जो आपसे इंटरव्यू में पूछी जाएंगी। बायस क्या होता है? It is the difference between the observed average of measurement and the reference value और ट्रू वैल्यू। इसको समझने के लिए हम एक कंपोनेंट ले लेते हैं। मान लेते हैं कि मैंने कंपोनेंट ले लिया और इसकी ट्रू वैल्यू या रेफरेंस वैल्यू निकाल ली। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि किसी भी कंपोनेंट की ट्रू वैल्यू या रेफरेंस वैल्यू को हम बहुत हाईली एक्यूरेट इक्विपमेंट से मेजर करते हैं। किससे करेंगे? हाईली एक्यूरेट इक्विपमेंट से उसको मेजर करते हैं, तब हम निकालते हैं किसी कंपोनेंट की ट्रू वैल्यू या रेफरेंस वैल्यू। तो हमने इस कंपोनेंट की रेफरेंस वैल्यू निकाल ली जो आ रही है पाँच एम एम। कितनी आ रही है? पाँच एम एम। अब हम क्या करेंगे, इसी सेम कंपोनेंट को हमारे जो रेगुलरली हम जो यूज़ करते हैं मेजरिंग गेजेस जो हम यूज़ करते हैं, जैसे वर्नियर कैलिपर है, तो हम इसको मेजर करेंगे। इसको हम कम से कम दस बार इसको मेजरमेंट करेंगे। आप पंद्रह बार भी कर सकते हैं, बीस बार भी कर सकते हैं। तो हम इसको कम से कम दस बार इसको मेजर करते हैं। तो जो इसका मेजरमेंट का जो एवरेज आ रहा है वो आ रहा है मान लीजिए पाँच पॉइंट जीरो दो एम एम। एग्जाम्पल के लिए ले लीजिए, इसका एवरेज कितना आ रहा है मेजरमेंट का, पाँच पॉइंट जीरो दो एम एम। अब हम बायस कैसे निकालेंगे? तो दोस्तों बायस निकालने के लिए हम इन दोनों वैल्यूज का डिफरेंस निकाल देंगे, वही हो जाएगा बायस। मतलब हम क्या करेंगे, रेफरेंस वैल्यू और एवरेज ऑफ मेजरमेंट को आपस में माइनस कर देंगे, तो जो हमारी वैल्यू आ रही है वो हो गई बायस। एक बार आपको दोबारा बता देता हूँ। सबसे पहले कंपोनेंट लेंगे, उसकी ट्रू वैल्यू निकाल देंगे, उसके बाद उसी सेम कंपोनेंट को हमारे मेजरिंग गेज से मेजर करेंगे, जो हमारा एवरेज ऑफ मेजरमेंट आ रहा है उसको और रेफरेंस वैल्यू को माइनस कर देंगे, तो जो हमारी वैल्यू आ रही है वो है बायस। अब बात करेंगे लीनियरिटी के बारे में कि लीनियरिटी क्या होता है। The difference in bias values over the expected operating range of the measurement gauge. इसको भी हम एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए हमारा एक मेजरमेंट गेज ले लेते हैं हम, जैसे वर्नियर कैलिपर। हमने एक मेजरमेंट गेज ले लिया वर्नियर कैलिपर, उसकी ऑपरेटिंग रेंज दे रखी है जीरो से तीन सौ एम एम। तो दोस्तों ऑपरेटिंग रेंज होती है कि कोई कंपोनेंट, कोई इंस्ट्रूमेंट कम से कम कितना मेजर कर सकता है और मैक्सिमम कितना मेजर कर सकता है, वो होती है ऑपरेटिंग रेंज। तो जो हमारा वर्नियर कैलिपर जो हमने लिया है उसकी ऑपरेटिंग रेंज है जीरो से तीन सौ एम एम, मतलब वो जीरो से लेके तीन सौ एम एम तक मेजर कर सकता है। अब हम क्या करेंगे, हम इसी रेंज के बीच में एक कंपोनेंट ले लेंगे। जैसे मैंने पाँच एम एम वाला कंपोनेंट ले लिया उसका बायस निकाल दिया। सेम तरीके से बायस निकालेंगे, सबसे पहले रेफरेंस वैल्यू निकालेंगे, फिर एवरेज ऑफ मेजरमेंट निकाल लेंगे, उसका जो डिफरेंस होगा ऐसे हम बायस निकाल लेंगे। तो मैंने मान लिया कि जो हमारा पाँच एम एम वाला कंपोनेंट था उसका बायस कितना निकल के आ गया, पॉइंट जीरो दो। कितना आ गया बायस, पॉइंट जीरो दो। अब हम क्या करेंगे, हम इसी रेंज के अंदर एक दूसरा कंपोनेंट ले लेंगे, जो पाँच एम एम वाला नहीं लेना है, कोई और ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने दस एम एम का कंपोनेंट ले लिया, बीस एम एम का ले लिया, पच्चीस एम एम का कंपोनेंट ले लिया। तो हमने मान लीजिए हमने बीस एम एम वाला एक कंपोनेंट ले लिया, उसका भी बायस निकालेंगे। सेम टू सेम बायस कैसे निकालेंगे, रेफरेंस वैल्यू और एवरेज ऑफ मेजरमेंट, उनका जो डिफरेंस होगा वो बायस निकल जाएगा। तो मान लेते हैं कि जो मेरा बीस एम एम वाला कंपोनेंट था उसकी ट्रू वैल्यू कितनी थी, उसकी ट्रू वैल्यू थी बीस एम एम, और एवरेज ऑफ मेजरमेंट कितना आया, एवरेज ऑफ मेजरमेंट आया बीस पॉइंट जीरो तीन एम एम। तो जो हमारा बायस निकल, हमारा बायस कितना निकल गया, पॉइंट जीरो थ्री। कितना आ गया बायस, पॉइंट जीरो थ्री। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, लीनियरिटी में हम क्या करते हैं, लीनियरिटी में अब हमारे जो तो बायस आ गए, जो अलग-अलग बायस आ रहे हैं अलग-अलग कंपोनेंट के, उनका जो डिफरेंस है वही हमारा लीनियरिटी है। आपको दोबारा बता देता हूं, मतलब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम एक मेजरिंग गेज लेंगे, उस मेजरिंग गेज पे हम एक कंपोनेंट ले लेंगे। जैसे हमने पाँच एम एम वाला कंपोनेंट ले लिया था, उसका बायस निकाल देंगे। और अब हम क्या करेंगे, उसी जो हमारा, अ, मेजरिंग गेज है उसी के ऑपरेटिंग रेंज के अंदर अंदर एक दूसरा कंपोनेंट ले लेंगे, जो हमें पहले वाला सेम वैल्यू वाला नहीं लेना है, पाँच एम वाला नहीं लेना है, चाहे हम बीस एम एम का ले लें, पच्चीस एम एम का ले लें, हम कोई सा भी ले सकते हैं। तो हमने एग्जाम्पल के लिए बीस एम एम वाला ले लिया था, उसकी हमने बायस निकाल दिया, बायस हमारा आया पॉइंट जीरो तीन। तो अब हम क्या करेंगे, जो इन दोनों का जो डिफरेंस आ रहा है, जो इस बायस में और इस बायस में जो डिफरेंस हो रहा है वही हमारा लीनियरिटी है। तो हम क्या करेंगे, इसका बायस कितना आ रहा था, पॉइंट जीरो थ्री, ये किसका बायस है, ये बीस एम वाले का बायस है। ऐसे ही पाँच एम वाले का बायस कितना आ रहा था, पॉइंट जीरो दो। तो अब इन जो इन दोनों का जो डिफरेंस है पॉइंट जीरो एक आ गया, ये हमारा लीनियरिटी है। ये क्या है, लीनियरिटी। अब आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट के बारे में।
आइए बात करते हैं स्टेबिलिटी के बारे में कि स्टेबिलिटी क्या होता है। The change in bias over a period of time is called stability. मतलब कि कुछ टाइम के बाद बायस का चेंज हो जाना ही स्टेबिलिटी कहलाता है। एक बार दोबारा बता देता हूं कि अगर हमारा बायस चेंज हो जाए कुछ टाइम के बाद, तो जो बायस में चेंज हो रहा है उसे कहते हैं स्टेबिलिटी। इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं कि एक ऑपरेटर है, उसने एक पर्टिकुलर पार्ट को एक पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट से मेजर किया। जैसे कि एक ऑपरेटर ने एक पार्ट को, ये हमारा पार्ट है, इस पार्ट को एक वर्नियर कैलिपर है उससे मेजर किया और उसका बायस निकाल लिया, तो हमारा बायस कितना आ गया 5.01। अब क्या किया, कुछ टाइम के बाद या मान लेते कुछ दिनों के बाद उसी सेम ऑपरेटर ने सेम इंस्ट्रूमेंट से सेम पार्ट को मेजर किया और बायस निकाल लिया, तो हमारा जो बायस आया वो हमें चेंज मिला, हमारा बायस आया 5.02। तो ये जो चेंज आ रहा है, इन दोनों में जो डिफरेंस आ रहा है उसे बोलते हैं स्टेबिलिटी। हम क्या करेंगे, स्टेबिलिटी निकालने के लिए जो हमारा सेकंड टाइम बायस आ रहा है और हमारा फर्स्ट टाइम जो बायस आया था उनको डिफरेंस कर देंगे, उनमें डिफरेंस निकाल देंगे, तो हमारा जो चेंज आ रहा है, ये जो चेंज है उसे बोलेंगे स्टेबिलिटी। अब दोस्तों आपको लीनियरिटी और स्टेबिलिटी इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। इसमें क्या है दोस्तों, लीनियरिटी में हम क्या कर रहे थे, हम बायस निकाल रहे थे, लेकिन उसमें पार्ट की रेंज अलग-अलग थी, पार्ट की रेंज अलग थी कि हमने पार्ट अलग-अलग यूज़ किए थे। जैसे 8 एम एम पे अलग बायस निकाल रहे थे, फिर 40 एम एम पे अलग बायस, मतलब कि हमारा पार्ट चेंज हो रहा था। लेकिन यहाँ पे हमारा सेम पार्ट है, सेम ऑपरेटर है, सेम इंस्ट्रूमेंट से मेजर कर रहे हैं, तो इसमें क्या है, पार्ट हमारा सेम है, तो हम उस पे बायस निकाल रहे हैं, वो भी कुछ दिनों के बाद। ये होता है स्टेबिलिटी। आइए अब बात करेंगे रिप्रोड्यूसिबिलिटी और रिपीटेबिलिटी के बारे में। आइए बात करते हैं रिपीटेबिलिटी के बारे में। It is the variation between successive measurements of the same part, same characteristic by the same person using the same gauge. इसके लिए हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। एक ऑपरेटर है, उसने किसी पर्टिकुलर पार्ट को, जैसे ये मेरा पार्ट है, इस पार्ट की पर्टिकुलर करैक्टरिस्टिक को, जैसे कोई करैक्टरिस्टिक हो गई इसकी, हमने इसकी डायमेंशन ले ली कि हमने इसकी डायमेंशन को मेजर किया, तो उस ऑपरेटर ने क्या किया है, इस पार्ट की पर्टिकुलर डायमेंशन को मेजर किया एक गेज से, जैसे एक वर्नियर कैलिपर है उससे मेजर किया और उसकी रीडिंग को नोट डाउन कर लिया। एक बार दोबारा बता देता हूँ कि एक ऑपरेटर है, उसने एक पार्ट लिया और उस पार्ट की एक पर्टिकुलर डायमेंशन को एक पर्टिकुलर गेज से मेज़र किया और नोट डाउन कर लिया। अब हम क्या करेंगे, उसी टाइम दोबारा से उसी पार्ट, उसी ऑपरेटर से, उसी ऑपरेटर से उसी पार्ट की उसी डायमेंशन को दोबारा से मेज़र करेंगे उसी इंस्ट्रूमेंट से। मतलब सब कुछ सेम रहेगा, सब कुछ सेम रहेगा और जो मेजरमेंट आई है उसमें जो वेरिएशन आ रहा है उसको बोलते हैं रिपीटेबिलिटी। दोबारा बता देता हूँ कि इसमें क्या होता है, इसमें हमारा पार्ट भी सेम है, ऑपरेटर भी सेम है, गेज भी सेम है, डायमेंशन भी सेम है, सब कुछ सेम है, लेकिन मेजरमेंट अलग-अलग बार किया गया है। जैसे तुरंत ही एक बार मेजर कर लिया, फिर दोबारा से मेजर कर लिया उसी पार्ट की डायमेंशन को, तो उनमें जो वेरिएशन आ रहा है उसको बोलते हैं रिपीटेबिलिटी। अब बात करेंगे रिप्रोड्यूसिबिलिटी के बारे में। It is the difference in the average of measurements made by different people using the same instrument when measuring the identical characteristic on the same piece. इसको भी एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि हमने एक ऑपरेटर ले लिया, उसी ऑपरेटर ने एक पर्टिकुलर पार्ट को, ये हमारा पार्ट है, इस पार्ट की एक पर्टिकुलर करैक्टरिस्टिक, जैसे मैंने डायमेंशन ले ली, ये वाली डायमेंशन, इस पार्ट की ये वाली डायमेंशन को एक पर्टिकुलर गेज से मेज़र किया और अपनी रीडिंग उसका एवरेज निकाला, जो हमने रीडिंग ली है उसका एवरेज ले लिया कि हमारी रीडिंग कितनी आई। अब हमने क्या किया, हमने एक दूसरा ऑपरेटर लिया, उसी दूसरे ऑपरेटर ने सेम पार्ट की सेम डायमेंशन को सेम इंस्ट्रूमेंट से मेज़र किया और अपना एवरेज निकाल लिया। तो उन दोनों में जो डिफरेंस आ रहा है, उन दोनों में जो डिफरेंस है, उनकी मेजरमेंट में जो डिफरेंस है उसको बोलेंगे रिप्रोड्यूसिबिलिटी। तो दोस्तों ये थे आपके मेन मेन टर्म्स।